हेलो फ्रेंड वेलकम तो माई यूटूब या टेक्निकल कोशन है मैं हूँ अलोक रेजन और मैं देख रहा हूँ आज चो इत्री प्तान का निर्टस और यह है टरसरी ट्रीटमेंट या एडवांस ट्रीटमेंट दोस्तों इससे पहले मैंने फेजिकल ट्रीटमेंट प्राइम इम्पवी होते है वह होते है पत सकjang समय ढूंड प्राइव ईकारण मेंसारी खंश किहोफ्यान कीया जायर सर्श कर्फार्यटमेंट वहथिए सब्कार करनार्ण है एक है, आउटर साइड में जो इलेक्टरान है वो एक है, तो जो मोनोवेलेंट आयन टाइप की जो इम्पूरिट्री होती है, वो एडवांस स्टेटमेंट वे रिमूव करते हैं, और मल्टि वेलेंट आयन होते हैं, जैसे जिनके वैलेंसी मोर देन वन है, जैसे आपका कापर हुआ, सोना हुआ, या लोहा हुआ, या रिद होया, मरकरी हुआ, कुछ भी हुआ, इनके जो हुआत वो बैलेंसी होती है, तो इसमें जो एक तरह इक तो इम्पूरिटरी मोनborek आयन और करते हैं आट संव मुटलीव्लीन्ट रिमोब करतें तीसरा वाइरस रिमोब करते हैं इस प्लिठ ऐड़्वांसमें और वाइक्तरिया रिमॉब करते हैं और ना से appetite वह सूम चूली रिमॉफ़ करते जय वह अगर पानी में रहेंगे तो वह दोस्तों आमारे लेखिया है नुकसान दायक है तो इसलिए हम इनकी advanced treatment करते हैं पानी की advanced treatment करते हैं तो इसमें हमारा मेंज यूज होता है वह धेश सारे filter है filter कई टाइब के filter यूज करते हैं उसमें उसके बाद इसकी degasification करते हैं कि पानी में जो गैस है उसको रिमोव करना यहां पर मैंने छटन गैस रिमोव लेते हैं उसके बाद इस ही के अंतरगास हमार डिस इंफेक्शन भी आता है यानि कि पानी में जो अगर जितने भी हमारे जैसे कुछ बैक्ट्रिया वगरा है तो वो बाइलोजिकल ग्रोफ कर सकत है उन्हों की डिस इंफेक्शन भी कर सकते हैं चोथा जो है इसमें आता है क्लोरीन रूवल यानि कि पानी में अगर प्लोरीन है तो उसको भी रिमोवल हम करते हैं तो यह चार जो है चार टेक्निक जो है इसके अंतरगत आती है अब सबसे पहले देखते हैं कि हमारा सेंट फिल्टर एस उसित प्रेसर सेंट फेल्टर सेंट फिल्टडय और प Fest7 उन फिल्टर कर दोस्तों यह तर्भिटी रिमोव करता है यानिकि जो आपकी सचेंडीक सिस्यफ्डcake स 흡त्विण करेंगा और यसमिझेक हमारा उस्मियो जो दोड़तवाओं आस्पर रिम पर ऄ करेगा color और order order मतलब महख कोई गंध हो अगयरा आ रहे हैं तो वह एक्टिवेटेड़ कारवन फिल्टर ने सब्सक्राइब हो जाता है तो color order और पिग्मेंट जितने भी पिग्मेंट यानि कि जो color प्रदान करते हैं उस harmful chemical को भी यह करता है लोरीं को भी रिमूब करता है और कुछ हद तक suspended भी रिमूब करता है तो यह वह हमारा activated कारवन फिल्टर उसके बाद आता है quadrice filter जो है micron size से जो एब इंप्योर्टी है जिन इंप्योर्टी की size जो है माइक्रों से ऊपर हैं उनको तो कॉटेश फिल्टर रिमूब कर देता है लेकिन जो माइक्रों साइज की है उनको माइक्रों फिल्टर में ले जाके हम रिमूब करते हैं जैसे 5-10 माइक्रों साइज की जो इंप्यूटर है उसे माइक्रों फिल्टर में ले जाएंगे उसके ब इंक्योक बड़ताक्स और पढ़ता कीई मोल सब्सक्राइब करें दिदक्वि में करसा क्यांने मार्व पारइस डियू खुड़ यू अब न कह सक हो कि अ पशाया यू है प्लय करें मैंभी तॉन को हमरे मोरिय हैं ऑर मल्टि्विल्याइन फोस्ते के तो वायरस को हमें रिमूव करना है तो उसकी वायरस जो है उसकी साइज इतनी कम होती है कि वह न नैनो फिल्टर रिमूव कर पता है न माइक्रोन फिल्टर रिमूव कर पता है तो उसे हम क्या करते हैं उसे हम दे जाते हैं अल्ट्रा फिल्टर में अल्ट्रा फिल्टर क्या करेगा अल्ट्रा वाइलर ट्रे उस पे गिराएंगे उस पानी पे और अल्ट्रा वाइलर ट्रे जैसे ही गिरेगा पानी पे तो वह पूरा जो वाइरस है वह किल्ड हो जाएगा और पानी हमारा वायरस से भी मुक्थ हो जाएगा बैक्ट्रिया बात ही आरो फिल्टर भी रूमू कर देता है आरो फिल्टर बस वायरस को लिगा म्रोन कर पाता बाकी वो सब को लिगा है तो आर-ो एक ऐसा फिल्टर है जो आपकी सास्पेंडे सौरिट को बक्टिरिया को मल्टिवेल अइन को मोनविलेंट नीको सब कर लेगा। लेकिन वह वाइरस को खतम नहीं कर सकता है वह वाइरस को नहीं माए सकता हुष आपको अल्ट्रा फिल्टर क सबढ़ेगी। इस तरह से हमारा पानी बहुत, अब पीने डायग योग होगा फिर अब इस नो फेल्ट्रे रेसन का पूरा रे SHRIJ давно है, इस में अब अब आते है ऄल्ए गैशिफिकेशन, यह दोस्तों यह तो सारी impurity है अब एक और impurity होती है जैसे गैस जो है जो है जो है पानी में इंवोल होती है जैसे आपकी जो है पानी में CO2 है तो वो कर्बोनिक इशिट बनाएगी अगर पानी में ammonia gas है वो भी highly dissolved है तो वो जो ammonical water बनाएगी तो degasification करना पड़ेगा गैस को रिमूब करने पड़ेगा गैस को रिमूब करने के लिए degasin tower ही उच करते हैं degasin tower आपको मालू ही होगा तो degasin tower कर यहां पर मैं discuss जादा नहीं करूँगा उसके बाद बाइलोजकल ग्रोथ नहीं कि बैक्ट्रिया उसमें नपनप जाए इसलिए उसके उसमें chlorine बगएरा डोज कर देते हैं ताकि उसमें बैक्ट्रिया नजन्वें क्योंकि अगर बैक्ट्रिया उसमें ग्रोथ करेगा तो पानी तुरंत खराब हो जागा तो इसलिए हम उस पान जब हम chlorine मिलाते हैं disinfection करने के लिए तो chlorine के मात्रा ज्यादा हो जाती है तो ज्यादा chlorine के मात्रा हमारे लिए आनिका रहा है क्योंकि यह respiratory system पर ज्यादा इपक्टर देगी तो इसलिए chlorine removal करते हैं हम chlorine removal के लिए हम एक chemical यूज़ करते हैं sodium meta by sulphate sodium meta by sulphate से हम chlorine को estral chlorine को remove कर देते हैं तो यह सारी चीज़े हम यूज़ करते हैं advanced treatment water की advanced treatment अब आपका पानी पूरा pure पीने लाइक है disposal लाइक है कुछ भी है और एक्दम प्योर हो तो आई ओप आपको advanced treatment भी समझ में आ गया थैंक्स पर वाचिंग जाहें दोस्तों